क्या आपको पता है कि बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि एक उट अपने हम्प में पानी को स्टोर करके रखता है जिसको की वो रिगिस्तान में खुद को हाइडरेट करने के लिए यूज करता है लेकिन ये सिर्फ एक मित है क्योंकि असल में एक ऊच पानी को अपने हंप में बलके बोडी के ब्लड वैसल में स्टोर करके रखता है और आपको भी जानकर हरानि होगी की एक ऊच जीं में लगबक 4.000 गैलन से भी ज्यादा पानी पी सकता है लेकिन अगर इस हम्प में पानी नहीं होता तो आखिर इसमें होता क्या है। दरसली सहम्प के अंदर एक उट अपना बॉडी फैट स्टोर करके रखता है जिसको की वो रेगिस्तान में जरुद पढ़ने पर अपने हिसाब से यूज़ करता है ताकि उसे खाना और एनरजी दोनों मिल सकें।